इसकी वज़े से नाशनल सेक्यूरिटी डिफेंस यह सब सेकंड प्रियॉरिटी लिस्ट पे आ जाता था यह व्जी हासिल होने के बाद जितने भी सरकार इंग चाहिए किसी भी एक इरियनिटिक पार्टी की सरकार रही हो शेक्योटी को सवाल को लेकर मैं किसी के ऊपर कोई सवालिया निसान नहीं लगाना शारत है। हाँ इतनी बात मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि जब से प्रधान मंत्री सी नर्ण मोदी जी के नियत्रत में हमारी सरकार बनी है। सुरक्षा हमारी प्राथमिक्ताओं में नंबर एक पर रहा है। और हम जितनी अधिक ताकत और सुबिधा अपनी जो है डिफेंस फोर्सेस को मोहिया करा सकते हैं वह हम कराने की अपनी तरब से कोशिस कर रहा है। क्या ये सही है कि security forces को एक blank check दिया गया है, एक okay दिया गया है कि आपको जो कदम उठाना पड़े security के लिए आप उठा सकते हैं? नहीं हमें अपने सेना के उपर पुरा विश्वास है, कि जहां सयम की आवश्यक्ता होती है, वह सयम का परिशे देते हैं, जहां शौर की आवश्यक्ता होती है, शौर और पराक्रम का भी परिशे देते हैं, इनके उपर पुरा हम सब को विश्वास है, इसलिए किसी का हाथ ब आपको उस वक्त कैसा लगा जब आप जानते थे कि वहां पर हमारे सेनिक जो है वो डेवर टेकन बाइस और जो गल्वान में हुआ उससे दुख हुआ जरूर लेकिन उस वक्त जवानों का जो होसला है वो बढ़ाने की जिम्मेदारी आपकी थी होसला हमारे जवानों की दूबढ़ाने की जिम्मेदारी नहीं थी चोब मैं गया था हमेरे का हुसला बुलंद था और वहीं मैं कहता हूं कुछ दूद्नितिक कारण होते हैं और security से related सवालों का दम बिलकुल खुलकर जवाब देना, खुलकर बोलना, या कभी-कभी कुछ अपनी मजबूरी भी होती है, कुछ अपनी सीमाएं भी होती है, लेकि मैं इतना कहना चाहता हूँ कि हमारे सेना के जवानों का हौसला बुलंद था और आज भी है, क्योंकि मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि जिस सौरे और पराक्रम का परिशे इस बार हमारी सेना ने दिया है, उस सयम का भी है, उसकी जितने भी तारीफ की जाएगा कम नहीं, अभी चाइना जो है, प्री एपरिल 2020 पोजिशन से पीछे आटने को तयार नहीं है, कोई इंडिकेशन भी नहीं है कि वो हटेंगे, तो ऐसे में सर्दियों के वक्त, क्या आप समझते हैं कि गल्वान जैसा इंसिडंट फिर से हो सकता है, देखे मैं इतना ही देस्वासियों को कहना चाहता हूँ कि, अमेरे देश की सेना, देस्वासियों का मस्तक नहीं जुकने देगी, क्या क्या और जो कुछ भी मैं कह रहा हूँ, यहां पर भी ट्रांस्ग्रेशन के थ्रेट्स हो सकते हैं, इंटरनेशनल एक्सपर्ट सैटलाइट के जरिए डेटा एनालिसिस करके वो देख चुके हैं कि वहाँ पर एर्स्ट्रिप्स बन रहे हैं, चाइना के चाहिना, वहाँ पर रोड डिप्लॉइमेंट है, वहाँ पर फोर्सेज जा रही है, क्या हमारे फोर्सेज वहाँ पर उसी नमबर के साथ और उसी, मतलब वैसे ही सक्षम है, तो प्रोटेक्टा बॉर्डर्स? बाउndरी को लेकर, पर्सेज्टनल डिफेरेंसेज़ लबे समझते रहे हैं, अच्छा रहा होता कि यह दिफेरेंसेस समापत हो गए होते, ताकि जिस प्रकार के आलाइत पैदा हो रहे हैं इस प्रकार के हालाइत पैदा यह नहीं होते हैं हां यह व्य मत्तुल्स तरह कि यहां पहले से करता चला रहा है लेकर խारत भी सीमा पर रहने पेट्रोलिंग करने वाले अत्वा सीमा की स्रक्षा करने वाले अपने जवानों के लिए इधर बहुत हित्तेजी के साथ इंफरस्ट्रक्ट्रक्ट्रक्ट्रक्ट्रक्ट्रक्ट्रक्ट्रक्ट्रक्ट्रक्ट्रक्ट्रक्ट्रक्ट्रक्ट्रक्ट्रक्ट्रक्ट्रक्ट्रक्ट करना सीमा पर यावश्यक है और वा काम कर रहे हैं आपने कहा था कि पाकिस्तान और चाइना जो है एक मिशन मोड पर काम कर रहे हैं बॉर्डर बॉंडरी को उनकी डिस्प्यूट को जिंदा रखने के लिए तो क्या आप समझते हैं कि 2020 में जो हुआ वह एक इन दोनों मुलकों की मिली भगत थी मतलब एक यह तरफा अटैक नहीं था चाइना से इनकी मिली भगत थी जुगलबंदी थी क्या आप समझते हैं यह हो सकता है मैं इस समझ में कुछ प्रीम्ट नहीं करना शाहता हूं और हमारी आख तो सच मुच बिलकुल शे का जाए ना हमारी नजर तो बस शीडिया की एक आख पर होती है जो हमको छेड़ेगा तो हम उसे छोड़ेंगे नहीं बस शाहे जो भी हो वैसे हमारी कोशिश यह होती है कि हम सभी के साथ अपने अच्छे रिष्टे बना कर रखें वथ एक आचे लत-टूर्ट वार के बारे में तो कई अरसे से बात चल रहی है कि यह टू हो रहा है होनी की बात बात अलग है यह टू-फ्रंट वोर हो रहा है बले ही अटाक ना हो लेकिन हर किसम से आप FATF में देख लीजिए, UN में देख लीजिए, किसी तरह से देख लीजिए, इन दोनों मुलकों के जिसे एक जकड हो गई है, चाइना और पाकिस्तान, एक पिर्स ग्रिप, जो तेख लेकि पाकिस्तान का यहां तक सवाल है, पाकिस्तान तो जब से आर सो वार, बराबर, वह सीज़फायर वाइलेशन कभी कभी महीनों में ही, करता रहता है, सिल्जला जारी रहता है, लेकिन हमारे सेना के जवान बराबर उसको मुझतोड जवाब देते रहते हैं, और भारत के जवानों ने यह सिद्ध करके दिखा दिया है, कि केवल इस प ऐतंखबाद का सफाय करने के लिए उस पर भी आकर आतंखबादी ठीकानों पर हमले करने की जघुद्ध होगी, बहरत कर सकता है, भारत के अंदर वा कुवत है, तागत है, यह सिद्ध कर दिया है. आप क्रॉसबर्डर के लिए कह रहे हैं? जो मैंने मुझे कहना था वो कह दिया मैंने रक्षाम अंतरी जी एक तरफ होता है conventional war एक तरफ होता है sci-war एक तरफ होता है hybrid war hybrid war में कई किसम के techniques अपनाए जाते हैं और चाइना जो है अभी हाल ही में अमेरिका ने दिखाए कि कैसे hybrid war और उनके खिलाफ चाइना ने किया था। मतलब चाइना के कुछ उनकी जो मेन कुछ पार्टी जो है। पार्टी के लोग जो हैं, वो फिन्क, टैंक समें बेधे हünüz किए है। और वो अंदर से पार्टी का काम, यानि चाइना का काम करते हैं, दूसरे मुलकों में बैठ कर, और क्या वो हमारे यहां भी हो रहा है, हम जानते हैं कि आपके सरकार ने कुछ आप्स बैन किये हैं, पर इसके आगे भी कुछ है, आपके पास कुछ ऐसी, इंटेल तो आई होगी जो आप शेर नहीं कर सकते हैं, लेकिन क्या ये सही है कि चाइना भारत में भी ऐसे कोशिश कर चुका है, करने वाला है? वैसे दुनिया की येतनी भी डवलपिंग और डवलप्ड कंट्री हैं, साइबर वार, हाइब्रेड वार, इन सब सारे शुनावतियों को अच्छी तरह समझती हैं, और उससे अपने डेश को बचाने के लिए, अत्वा इस चैलेंज का मकाबला करने के लिए वो अपनी ब्य मैं दुनिया की अन्यक्सी डेश का नाम नहीं लेना चाहता की, कौन अमेरिका के साथ कर रहा है, कौन रूस के साथ कर रहा है, कौन आस्ट्रेलिया के साथ कर रहा है, इसकी मैं शर्चा नहीं करना चाहता, भारत को अपनी सिरक्षा के लिए, चाहे वो साइबर वार हो, चाह कि इंडिया समझता है कि वो शांती चाहता है इसलिए उसके खिलाफ कोई ऐसे अटैक्स होंगे नहीं पाकिस्तान के लावा और कोई करेगा नहीं यह सॉफ्ट स्टेट टैग जो इंडिया को लगा हुआ है लेकर इसाफ्ट सटेट का क्या मतला को सफ त। हम हैं लें कि स्वाभिमान पर कभी जोट नहीं रहती है। कोई हमारे उपर चोट करे हमारे स्वाहवान पर चोट पहुशाने की कोजिस करे और हम चुपी साथकोगने बा formulated बाथ कर बैथे रहें ऐसा भारत नहीं रहा है भारत किसी भी सुरत में अपने स्वाहविवान के साथ समझगोता नहीं कर सकता है और मैं परविश्वास के साथ, दिनता के साथ यह बात मैं कहना चाहता हूँ, चाहिए उसके लिए कितनी भी बड़ी कीमत हमें क्यों ने चुकानी पड़े। अगलाफ ऐसे वारफेर शुरू हो चुका है। नाइशनल सेक्योरिटी जो हमेशा भारत में एक गव्मुन रोल या गव्मुन ड्यूटी माना जाता था। जोडना, यह हर नागरिक के लिए कि जोडना नागरिक है, सर्कार्ट थोड़ी बहुत काम्याब रही है उजय है, पिछले छे साल में क्या यह एक सोची समझी एक प्लान था एक सोचा समझा प्लान था या फिर यह आपके पार्टी में या आपके मेभी आरेसेस बैक्ग्राउंड या जो भी है national security जो है it's in your nature ये सही है कहना नेशनल शेक्योटी के बारे में मैं चाहिए पिछली सरकारे नहीं हो, मैं किसी को भी जिमेदार नहीं ठाराना चाहता। साथ खड़ा हो, तो सारे रेश को, सारे भेरभावों को भूलकर एक जुठ होकर एक साथ खड़ा होना चाहिए। जितना बन सका पिछली सरकारों ने किया और आज पिछली साड़े 6 वरसों में मोनी जी के नत्रुत में हमारी सरकार भी काम कर रही है। और राष्टी स्वावान की प्रखर और प्रबलभावना भारत वाशियों के अंदर बहुत पहले से रही है। अब भारत के प्राचीन इतिहास के पन्नों को पलट कर देखें। बरावर जब भी अपने स्वाहिवान का प्रस्ण खड़ा हुआ है। भारत में सरही लड़ाई लड़िये। हजारों वर्स तक हम लड़ते रहे हैं। जहां आप कहते हैं कि there should be unanimity, सभी political parties, लेकिन राहूल गांदी Congress Party कह रही थी कि 2019 में चाइना ने देखा कि BJP जो है या भारत अंदरूनी मसलों को लेकर इतनी उल्जन में पड़ गई थी। चाहे CA हो, Article 370 हो, Triple Talaak का हो, इंडिया was in a state of bubble और उसमें उन्होंने चाइना ने एक window देखा और हमला कर दिया। क्या ये सही है, तो इसमें आप देख लीजे कि Congress Party के जाना है। और इस डेश की परिस्टियों का मुल्यांकन की साधार पर किया या तो मैं नहीं कह सकता हूँ। लेकिन मैं समाता हूँ कि 2014 के बाद चाहिए जितनी वी बड़ी चुनोती आई हो। हमारे प्रधान मंत्री ने जिस हिम्मत के साथ और जिस सयम्स के साथ जिस सूजबूच के साथ काम किया है। और उसमें काम्याबी हासिल किया उसकी यतनी वी प्रसंसा की जाई वक्तम है। भारत कभी परिशान नहीं रहा ही दर 2014 से लेकर आज तक 2020 समाप्त हो रहा है। इन शाड़े शैवर्सों में किसी चैलेंजिस को लेकर परिशान हुए हूँ। इस इस्तिती में न तो अपनी प्रधानमंत्री को हमने देखा है ना उनकी प्रधानमंत्री के नेतरत में काम करने वाली सरकार को पाया है। कभी हम लोग न किसी शुनावती को लेकर बिलकुल सयम नहीं खोया है। मैं किसान अंदोलन पर आती हूँ अब आप यूव बीन अग्रिकल्चर मिनिस्टर इसलिए आप जानते हैं इस इशु को आपने बहुत करीब से देखा है जो अग्रिकल्चर पॉलिसी है इस मुल्की आपके टेन्योर के दौरान आपने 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 किसान चैनल शुरू क किया था किसान अब प्राइसिंग के ऊपर भी आपने रेट आप इंट्रेस्ट किया था पहले जहां 14-18% किसानों को अपने कर्ज पर ये इंट्रेस्ट देना पड़ता था तो उसमें बाच्ची थूईटी तो उसमें 8% पहली भारतल जी के सासनकाल में ही यह हुआ था और हुआ भारत के किर्शी मंतरी के रूप में जम्यदारी ने भाऑने गाइने का ऊसर मिला था जी अब किसान जो है वह दिली के बॉर्डर पर हैं। उन की ढमांड करूं सब्सक्राइस के services बातचीत हो रही है, कई policy decisions हुए हैं, कई tweets जा चुके हैं, speeches हो चुके हैं, लेकिन आपकी पार्टी से कोई भी border पर नहीं गया, हमदर्दी जताने के लिए, ऐसे क्यों लगता है कि आपकी पार्टी के लोग insensitive हैं? बेकि हमारी पार्टी के किसान को लेकर insensitive होने का तो सवाल खड़ा ही नहीं होता, हमारे किसान धरना दे रहे हैं, प्रदर्सन दे रहे हैं, सच मुझ केवल किसान होने के नाटे मुझे ही पीड़ा नहीं है, मैंने देखा है हमारे प्रधानमंतरी यह कोई भी इसकी गहरी कर बनाए गए, और बराबर जब से बोधी जीने प्रधानमंतरी की रूप में जिम्मेदारी स्माली है, प्यूकि मैं कैबिनेट का एक senior boss member होने के नाते में कहा रहा हूं कि उनके साथ बराबर हर मुद्दों पर वाचीत करने का मुझे आउसर भी मिला है, मैंने देखा है कि किसानों को लेकर बराबर उन्होंने अपनी चिंताव्यक्त की है, और प्रारंब से ही, और 2014 क्या, 2014 के पहले जब हम लोग campaign के लिए जाते थे, चुनावी campaign के लिए, उस समय भी कि देश की किसानों की हालत जब तक नहीं बदलेगी, तब तक देश की हालत नहीं बदल सकती है भारत को जिए धनवान भारत बनाना है, तो भारत की किसानों को भी धनवान हमको बनाना होगा, यानि उनकी आमदनी को हमको बढ़ाना होगा, यह हमारे प्रधान मंतरी की सोच रही है, और प्रारंब से उनके द्वारा यह कोशिस की जा रही है, अब इसे minimum support price का यहां तक रही है, minimum support price पर यतनी परचे पहले होती थी, और अब कितनी हो रही है, कितने सारे आइटम्स की हो रही है, आखड़े उठा कर देखेंगे, तो पूरी तर से बात साफ हो जाएगे, पर MSP को लेकर आप statement, आप उसमें policy में लाते क्यों नहीं है, लेख लीजे, कि MSP नहीं हट आजाएगा, it's not there, यह बार-बार प्रधानमंतरी कह रहे है, यह पहले भी कहें, MSP था नहीं, पर अब जब क्योंकि वहम आ गया है, तो सिर्फ, यह कोई वियोस्था, मैं पहले ऐसा था ही नहीं, वियोस्था चली आ रही थी, और आज भी प्रधानमंतरी कह रहे हैं, हम सब सारे लोग बोल नहीं है, तो हम अपने ऐसे बचन से मुकर कैसे जाएंगे, लोक तंतर में जो अपनी बचन से मुकर जाता है, उसे तो अच्छी तरह की, अच्छी सजा यह जनता दे सकती है, लोक तंतरी वियोस्था में, यहिदिकार उसे प्राप्त है, जो हम कह रहे हैं, उस बश्षन को पूरा करेंगे और आगे बढ़ कर पूरा करेंगे और तीनों कानुञों के मार्धव से पूरी कोशिछ की गई है कि सद्थ कि किसान की आमदनी 2 अधाई गूना तीन गूना जितनी अधिक साधование certains को सके बढ़े कि जैसा मैंने पहले कहा कि किसान धरनें पर बैठे हैं सच मुछ हम जैसे लोगों को भी वेजना है अब उत्तर प्रदेश के भी किसानों से पूझे की मैं मुख्यमंतरी जब था तो उस समय भी तिक आयस्ताभ के सथी हमारे पास में लखनौ में गए हुए इसे कि समस्य का समाधान निकला था आज भी हम चाहते हैं कि इसमस्या का समाना निकले हमारे कि इस किर्शी मंतरी से नर्ण सिंग तोमर और उंगे साथ हमारे वारिज्य मंतरी से प्यूश को एल यह सब तारे लोग बैठे हैं सारे अधिकारी बैठें बादशित चल रही है हमारा जो में किसान भाईयों को एक सु किसानों के हितों के प्रतिकूल है उसके खिलाफ है जो ही आवश्यक होगा हमारी सरकार करेगी मैं यकीन दिलाना चाहता हूं जैसा मैं प्रधान मंतरी की मंसा को जानता हूं किसानों के हितों के उपर हम किसी भी इस दूरत में चोट नहीं पहुंचने देंगे मैं यह बाद दिल की गहराईयों से कह रहा हूं क्योंकि किसान अड़ गए हैं कि अब या तो हटेगा यह कानून या मतलब जब तक हटेगा नहीं हम नहीं हटेंगे यह बादचित हो रही है और मैं समझता हूं कि कुछ न कुछ समाधान उतका निकलेगा यह मेरा विशास भरोशा है और मैं हाथ जोड करने किसान भाईयों से किस बिल को मैंने भी स्वैम देखा है कि क्रिशी मंत्री भी रह चुका हूं और क्रिशी जगत की बहुत सारी समस्याओं से मैं अच्छी तरह वाकिब भी हूं इसलिए मैं कह सकता हूं कि यह किसानों के हिट में है एक बार कमस्का दो साल तक प्रियोग करके आप देखें तो कि यह तीनों जो कानून क्रिशी सम्मंदित हैं वो किसानों के लिए कितने उप्योगी हैं देखें तो उसके बाद आपके साथ बैठने को हम दो तयार हैं आप बैठिए आप जहां जहां कहेंगे आवश्यक्त अंसोधन करने के लिए हमारी सरकार तयार है और आज भी हमारे किसानभाई बैठें किसी एक्सपोर्ट को बैठाना चाहते हैं इस प्रट को बैठा लें सरकार के साथ बात चीथ हो और बात चीथ के द्वारा कि यह निकलता है कि नहीं है इन कानूने को फ्लाक फ्लाक क्लाज में संसूधन करने की आवशक्ता है उसके लिए भी सरकारर प्यार है हम पूरी सर्स mnie Azra hamis की वह सरकार के लिए सरकार 시रत है नहीं चला रहे हैं हम हम देश के लिए गरीब पे लिए देश के किसानों के लिए देश की जनता के लिए सरकार चला रहे हैं हम ऐसा कोई काम नहीं करेंगे जी जो हमारे देश की जनता के हितों के प्रत्कूल हो उसका खिलाफ हो ऐसा काम हम कभी कभी नहीं कर सकते हैं जी आप हमदर्दी आप समवे रीदन शीलता के बारे में कह रहे हैं लेकिन आपकी पार्टी के ही कुछलोग गिसानों के ही रहे हैं लेकिनुब तानी किसने किया प्रते तान्य किसान शुका हुआ है उनके सांदें उनके सम्माद में हमारे अनदी आता और जब्ही आर्थिक संकटका दौर इस डेस्ट में आया है ठेस की अरफाय व्यंस्था को नहीं किया है तो इस देस्स के इनकी तौरैगी उस्थ्मय भी आयर्थ настоящi से वादशीत करिए वह इस बात की जानकारी आपको देंगे तो सच्वश्य हमारे देश के अर्ष व्योस्था की ताकत है हमरा किसान क्रिसी यह रीड है राश्वी स्वाहिवान की रक्षा के लिए सिख भाईयों ने जितना बड़ा वलेजान दिया है उसे भारत को भूल नही भूल सकता और भारत की संस्कृत की रक्षा करने में हमारे सिख भाईयों का बहुत बड़ा कांट्रिबूशन है तो इसमें अब बतसरैव भारत की स्वाहिवान की सुरक्षा के लिए भारत की संस्कृत की सुरक्षा के लिए जो उनका योगदान है पहले भी था आज भी है कांग्रिस पार्टी जो है किसानों के साथ नजर आ रही है राहूल गांदी जो है उन्होंने करोडों किसानों के हस्ताक्षर लेके वो राष्टपती तक पहुंच गए हैं तो अब ऐसे लग रहा है जैसे कि यह एक सिर्फ एक किसानों के हित की बात नहीं है अब यह एक राज कि किसान मा की कोक से ही पैदा हुआ हूँ इसलिए जिस मा की कोक से पैदा हुआ हूँ और जिस वर्ग में पैदा हुआ हूँ मन किसानों के किसानों के हितों के प्रत्कूल हम लोग कोई काम नहीं कर सकते हैं मारे प्रधान मंतरी मोदी जी भी गरीब मा की कोक से पैदा हुए बस इतना ही कहना चाहूंगा इससे ज्यादा कुछ कहने की जोड़त नहीं है तो आप समझते हैं कि आपकी पार्टी जो है वो ज्यादा जमीन से जुड़ी हुई है जो भी आप रत निकालना चाहें इसका निकालने लेकिन देश के किसानों के लिए गरीबों के लिए हम पूरी तरसे संबेद अंशील है उनका कस्ट हमारा कस्ट है उनकी पीड़ा हमारी पीड़ा है पार्टी टाक्तों के द्वारा एक गलस वहमी हमारे किसान भाईयों के अंदर पैदा करने की कोशिष की गई है हमारी यह कोशिस है कि हम उस गलस वहमी को ॐ topic महीं को दूर करें हमने भी वहुत तारे किसान भाईयों से बाच्चित कि और मैं पुन्हें विनम्रतापुर्वकांट जोड़कर कहना चाहता हूं अपने किसानभाईयों से क्या आप सरकार के प्रतिदियों के साथ बैठ रहें बैठिये तर्क भी तर्क करिए क्लाज वाई डिस्कॉसन करिए हाना में मैं से बता हूं कि बादशीत नहीं की जानी चाह और यह सच मुछ सरकार को लगेगा कि हमें इस कलाज में संसोधन करने की जरूरत है सरकार को संसोधन करने को तैयार रहें पंजाब में जो कम्यूनिकेशन टावर्स हैं उन पर उनकी जो पावर सप्लाई है उनको काट दिया गया है नहीं वह नहीं होना चाहिए मैं समझता हूं कि इस पर हमारे पंजाब के किसान भाईयों को विशायर करना चाहिए कि यहीं किसी के द्वारा यह तोड़ फोड की आ रही है तोड़ का सिलसला बंद होना चाहिए आप यह भी जानते हैं कि इंटरनाशनली इसकी क्रिटिसिजम हुई है और जस्टिन टूडो जो है जो कैनड़ा के प्रधानमंतरी है उन्होंने भी कॉमेंट पास किया था पहले मैं दुनिया के किसी भी देश के प्रधानमंतरी को वारे में कह भारत का आंतरिक मामला है दुनिया के किसी देश को भारत का आंतरिक मामलों में बोलने का कोई हक नहीं है भारत ऐसा वैसा देश नहीं है जो शाहे वो बोल दे हफ्ता दस दिन भी नहीं हुआ था इस एजिटेशन को लेकर कि कैनड़ा हो जाए या या यॉरप हो जाए वहा एक international conspiracy भी है, आप चाहें इसे एक shadow conspiracy भी है, कहीं से मैं कहना चाहता हूँ कि हमारे किसान भाईयों को के अंदर गलस फ़हमी पैदा करने की कोशिश की गई है और की जा रही है, इसलिए मैं बार बार विनमरतापुर्वक अपने किसान भाईयों से सम्मान व्यक्त करते हूँ कह बैठाने की उनको भी बैठाई है, सरकार आपके साथ बातशीत करने को तयार है, हम किसान भाईयों के हितों के खिलाफ कोई कदम नहीं उठा सकते हैं, यह भरोसा करें हैं वो, किसान आंदोलन में भी अंबानिया डानी इनका नाम बार बार आता है, जो नारे लगाए जाते हैं, मोदी जी के परसनल खिलाफ लगाये जाते हैं, तो वहां पर भी यह कहा जाता है कि यह जो कानून है, यह इसलिए लाया जा रहा है, क्योंकि प्रधानमंतरी के कुछ खास दोस्त या बीजेपी के जो खास हैं, इंडस्टिलिस उनके लिए है, यह कानून. जो 20 वर्स तक इस देश में मुख्यमंतरी के रूप में, प्रधानमंतरी के रूप में काम किया हो, बराबर जिस व्यक्ति को इस देश की जन्ता ने अपना सवर्थन और प्यार दिया हो, उसके उपर इस प्रकार के जो बेवुनियाद निराधार आरोप चस्पा करने के जो आब बने रहते है, टेश की जंता उनको हादिकारत देती है, जहां तक प्रधानमंतरी का प्रशन है, प्रधानमंतरी के बारे में, बुझा अब शब्दों का प्रियोग नहीं किया जाना चाहिए. प्रधानमंतरी, व्यक्ति नहीं वह संस्था होता है. आज तक अपने राजनेटी इवन में सायद बच्पन में कहीं कर कोई भूल हुई हो तो मैं नहीं कह सकता हूं और जब से हमारी समझ बनी है राजनीट के बारे में तब से अपने किसी पूर्व प्रधानमंतरी के बारे में कोई डिर्वेटरी रिमार्क अपमान जनक सब्द कभी मैंने नहीं कहा है तो इस प्रधानमंतरी के बारे में जिस तरह कि नारेवाजी की जा लिए मर जा मर जा यह नारेवाजी होगी प्रद्धान मंतरी व्यक्ति नहीं है संस्था है लोक तंतर को मजबूत बना कर रखता करका रखना है तिस देश की संस्थाओं को राश्पती हो प्रदान मंत्री हो मुखने आधीस हो यह सुर्फ समस्थाएं है इनकी प्रदिष्ठा और गरिमा को बना कर रखना के वल सब्ताधारी दल की जम्माइदारी नहीं बनती है पीपक्ष हो चाहे कोई भी हो सब्ती हिजम्माइदारी बनती है कि एक आप मारे पार्टी में ही डॉक्टर म महतनच जी के वारे में किसी ने कुछ रिमार कर दिया था मैं उसकी यहां चर्शा नहीं करना चाहाता है लेकिं तुरंत मैंने उसे कंटर्डृक्त किया था मैंगे कर सकून ह्सा की मैंने का प्रधान मंत्री के बारे मैंने डाक central महुंट सिंह जी कियवल डॉक्टर Dalman Mohan सींही नहीं है हुआरे देशा के प्रधान मंत्री है उनके खिलाफ कि lesi the इरुगेटरी रिमार का अपमान जनक किसी सब्द का प्रियोग नहीं किया जाना चाहिए उस समय भी मैंने कहा था और आज तक मुझे याद नहीं है कि अपने चाहे कांग्रस का प्रधान मंतरी रहा हो जा मैं रदेव गोड़ा जी रहे हो दर्शिम्मा राओ जी रहे हो कोई रहा हो किसी के बारे में अपमान जनक सब्द मैंने कभी प्रियोग किया हो किसी को हमने कहा हो कि मर जा मर यह जो प् सब्सक्राइब होने लगती है शूसंस जब कमजोर होते हैं लोग तंत्र कमजोर होता है तो आपको लगता है कि कि विपक्ष से किसी को उठखड़ा होना चाहिए था कहना चाहिए था कि ऐसे नारे बाजी नहीं होनी चाहिए सांदूलन में विपक्ष अपनी मैदारी समझे मैं विपक्ष को उपदेश नहीं देना शाहता है औरना हम से वो उपदेश की अपेक्षा भी रखते हैं वो स्वेम सवाजदार लोग हैं मैच्योड लोग हैं वो स्वेम फैसला करें उन्हें क्या करना शेए लेकिन गधानमंत्री राश्वटी मुखिद आइडीस यह सब स किस तरीके से उनका सब्मान किया है कभी कभी पाल्टी के हितों के विरुद्ध जाकर भी किया है मर्यादाओं को तोड़ कर यह राजनीत करने का मेरे जीवन में कोई अर्थ नहीं है इसमें अपने जीवन की सार्थक्ता मैं नहीं मानता हूँ जब तक राजनीत करूँगा कोशिश यही करूँगा कि मर्यादाएं किसी भी तूरत में टूटने नबाएं सर हाली में जमू कश्मीर में एलेक्शन हुए थे और वहाँ पर पीडीपी और एंसी का कहना है कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं था तो आपके क्या विचार है इस बार में लेवल प्लेइंग फिल्ड क्यों नहीं थी सारे लोग आजाद थे ऐसा नहीं था कि कोई नजर्वन था सबको भूमने ठहलने की आजादी थी लेकिन जो चुनाव परिणाम आये हैं कास्मीर के इस बार अफ्थानी निकायों के जो ग्र पीडीप का कहना है फारूख अब्दूला का भी कहना है और फिर आगे जाके महराश्टरा में या तमिलनाडू में पश्चिम बंगाल में सब चीफ मिनिस्टर्स हों या पार्टी के जो प्रवक्ता हैं वो कहते हैं कि बीजेपी जो है वो इदायरों को इस्तमाल कर रही है कि चाहे CBI हो या Enforcement Directorate हो कि victimization हो रही है of non-BJP parties नहीं है इसा मैं इसा मैं नहीं मानता विक्तिमाइजेशन की ज़रुवत क्या है हम हतास हों हार रहे हों डूब रहे हों तब तो victimization की ज़रुवत पढ़ती है हम देखना है लगातार हर राजियों में हमको भीय प्राप्त होत चाहे उत्तर प्रदेश का वाई election हो मत्रदेश का वाई election हो सभीजेगा हम जीत ही रहे हैं नहीं उनका कहना है कि आप जीत इसलिए रहे हैं क्योंकि आप इन इदायरों का इस्तमाल कर रहे हैं कि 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 वहां पर हो रहा है वेस्वेंगाल में हो रहा ह तेलंगाना में तेलंगाना में किसके ओपर किया है? विए सबको सबका कहना है कि इलेक्शन जब आते हैं तो एडी का इस्तमाल होता है, सी बी आई का इस्तमाल होता है, उस राज में उन पॉलिटिकल पार्टी पर प्रेशर डाना है सबसे बड़ा एलेक्शन से लोकसभा हो गया, किसके खिलाफ कारवाई हुए थी, किसके खिलाफ एडी सीवी आई के कारवाई हुए थी, देश की जनता ने फिर भी मोदी जी को जबरदस्त मैंडेट दिया कि नहीं दिया, तो अपनी कम्जोरी छिपाने के लिए ऐसा करने का प्रस नहीं निकड़ा होता है, क्योंकि यही आरोप है, सारे प्लिटिकल पार्टी यही आरोप लगा रहे है कि बीजेपी जो है प्रेशर डालती है, इन सी बी आई हो या एन्फोर्समेंट डिरेक्ट रेट हो, अब है, हो सकता है किसी खिलाब कोई कारवाई करती हो यह सब आगने, कुछ ना कुछ तो बोलना चाहिए, यह कहते होंगे, बीजेपी को टारगेट करते होंगे, वि बीजेपी कि कहने पर हो रहा है, ऩ। झेर जो व बीजेपी के खास माने जाते हैं, चाहे वो इंडॉस्ट्रिलिस् निकही लिए एक सॉस्विजास होता है, उन ऐसा नहीं जरूर जिनके खिलाब यहां कानून की आवश्यक्ता पड़ेगी वह कानून अपना काम करेगा उससे सरकार को जोड़ कर देखना तो पुलिटिकल वेंडाता के तहद तो कुछ किया जाता हो सर आप यूपी के संसद हैं इसलिए मैं उत्तरप्रदेश को लेकर एक सवाल पूछूँगी कि वहाँ पर जो ये अंटी कन्वर्जन लॉव आया है उसे जब जिहाद लॉव भी कहते हैं वहाँ पे बहुत से लोग कहते हैं कि यह जो लॉव है उसे misuse किया जा रहा है जो लड़कियां जो हिंदु लड़की मुसल्मान लड़के के साथ शादी करना चाती है समाज उसे पहली बात तो करने नहीं देता और जब वो हिमत करके करना भी चाती है तो अब इस law के तहट उसे और भी subjugate किया जाएगा, अलग किया जाएगा, लड़के को जेल में डाल देंगे, ये सब को पता था कि ये होने वाला है, इसके बावजूद उत्रप्रदेश से शुरू हो के बहुत से राजियों में ये anti-conversion law को misuse होने का डर है. ने हमारा तो ये कहना है कि conversion होना ही क्यों चाहिए? पर ये तो संविधान में है? नहीं, मैं देखता हूँ कि कहीं कहीं तो सामोहिक धर्ण परिवर्तन का सिलसिला चलाए जा रहा है देश में, ये सिलसिला बंद होना चाहिए, ये रुकना चाहिए. पर जहां तक मुस्लिम समा के लोगों से मुस्लिम समाज के लोग साधी नहीं कर सकते, तो साधी करने के लिए conversion कराना, मैं समझता हूँ कि, इसे मैं व्यक्तियत तुरुप से उचित नहीं मानता हूँ. पर उसका हक होता है, मतलब अगर कोई करना चाहता है, convert करना चाहता है, और कुछ ऐसे cases आये हैं, जहां पर लड़की convert नहीं करना चाहती, और हो भी नहीं रहा हूँ. आपने बहुत सारे मामलों को देखा होगा कि, forcefully, जबरन, लालच देकर भी धर्म परवरतन कराके शादी करना है, दोनों में बहुत बड़ा अंतर है, और मैं समता हूँ, सरकारों ने यो कानून बनाया ह जब ऐसे cases आते हैं, सर तो फिर वो जो image होता है, बीजेपी government का, कि एक जबरन हिंदूत्व policy जो है, एक हिंदू धर्म को आगे बढ़ा कर, दूसरे धर्मों को नीचा दिखाना, ये एक policy matter है, समझा जाता हूँ. कहीं ने, मैं तो है बाँता हूँगा, जो सच्चा हिंदू होगा, वजाति पंथ अत्वा मझहब के आधार पर कोई भेद भाव नहीं करेगा, कभी नहीं करेगा, क्यौंकि हमारे धर्म साफ्तर भी इस बात की इजाज़त नहीं देते, कि जाति पंथ अत्वा मझहब के इकलावता देश ये भारत है, जिसने भारत की सीमा में रहने वाले लोगों को ही नहीं, बलकि पुरे विश्व की धरा पर रहने वाले लोगों को अपने परिवार का सदस्य वानते हुए, बसुधाईवकुटंबकम, यानि the whole world is a family, यह मेश्यस देने का काम, दुनिया की किसी सब्छे ने किया है तो भारत ने किया है दुनिया के और कसी देश ने नहीं किया है। यह जाटि, पंथव कैशा लधारफ Hai हमारे लिए हं इंदू, मुसलिम, साही, पार्टी, जितने हैं, सभी भाई-भाई हैं. जो भी भारत माता की कोग से पैदा हुआ है. Sir, आप 1969 में आप आप पॉलिटिक्स में आए, पचास वर्ष पूरे मोने, आप ABVP. 69 में ने. ABVP में जब आए थे, तो जो विश… ABVP में तो 15-15 साल की उमर थे. Student leader बनके जब आए थे. 77 में पहली बार, मेरी उमर 26 साल की थी तब MLA हुआ था. उसके पहले डेट साल में जेल में था, इमर्जन्सी के दोरां. So, almost five decades, almost 50 years आप पॉलिटिक्स में रहे हैं. 50 years, 40 years. तो आप जो पॉलिटिक्स में आए तो जब youth leader थे, BJP में, RSS background के साथ, आपके कुछ ambitions थे, goals थे. उस वक्त का युवा और 2020 का युवा है, आप क्या देखते हैं कि राजनीती में क्या फरक आया है? पहले तो मैं इसपर्श कर दूँ कि मैं सबसे पहले राष्ट्री स्वेम्सेवक संग के स्वेम्सेवक के रूप में आया हूँ. तो कहीं पर हमारा कोई भी एक्सन ऐसा नहीं रहा है, कोई यह कह सकता हो कि राजनाश सिंग ने हिंदू मुस्लिम महशाई इस आधार पर कोई discrimination किया हो, कोई भेद भाव किया हो, ऐसा कभी नहीं रहा है. और मैं यह कहना चाहता हूँ, कि जिस आरेसस की बात है, मैं आरेसस के बारे में भी कह सकता हूँ, इस आधार पर नहीं सोचता है, कुछ चीजों को लेकर गलत स्वहमियां जुरूर पैरा हो जाती है. तो उस वक्त का युवा क्या चाहता था भारत से? उस समय जो हम लोग काम कर दें तो हम थो कभी सोचते भी नहीं थे, कि हमारी पार्टी कभी भारती जन संग, जनता पार्टी कभी सत्ता में आएगी, इसकी तो कल्पना भी नहीं थी. हमें देश की शेवा करनी है. बस यही लोगों के अंदर बिल्ड अप करने की यही कोशिश हमारे राश्वी श्विम्शों के संगह के तवारा भी और भारती यंतापाड़ी के तवारा की जाती थी है लेकिन सतता में आना जरूरी होता है अगर आप नैशनल पॉलिसी सड़ना चाहते हैं आप देश में कुछ करना चाहते हैं तो फिर सत्ता में आना जरूरी होता है तो यह आपको कब महसूस हुआ जब आप स्टेट लेवल पॉलिटीर्शन थे या फिर स्टू privat लीडर ते पड़ आपको लगा कि स़कार में रहने पर ये बात सही है काम करने का उसर तो मिलता ही है में मानता हूँ परफपक्ष में रहा कर भी जो अहम मुद्दे होते हैं जन सामाने के हीतों से जुड़े हुए उन और सरकार का ध्यान आकर शित करना यह तो विपक्ष की जमेदारी होती है सदन में भी कर सकता है, फदन के बाहर भी कर सकता है ऐसे क्यों होता है कि जो हमारे मुल्क के ही पॉलिटिशन होते हैं वो एम्बिशन दिखाना उसे एक वल्गारिटी माना जाता है मतलब कि कोई यह कहता नहीं है कि मैं प्रधान मंत्री बनना चाहता हूं या मंत्री बनना चाहता हूं, ऐसे क्यों होता है कि हमारे मुल्क में कभी नहीं कहते हैं हम सेवा करना चाहते हैं, यह जरूर कहते हैं लेकिन बनना चाहता है सब मंत्री, बनना चाहते है सब प्रधान मंत्री, यह इपाक्रिसी नहीं है, देखिए जहां तक मनुष्य है, मनुष्य के इक्षाएं तो बहुत सारी होती है, इसको कोई नकार नहीं सकता, यह कोई कहे कि हम कुछ बनना ही नहीं चाहते थे, मैं इससे स हमत नहीं हो बहुत ऐसा है रेर कोई होगा वितरागी सारी चीज़ेंगा की चालिट साल की उमर थी मैं उत्ताप्रदेश का एच्वेशन मिनिस्टर बना था उस में मास कांपिंग सामुहिक नकल का दौर चल लाँ था वड़ी तेजीग के सादब और more than 70%, 75%, 80% ऐसे रिजल्ट साथेट, देड़ साल के लिए शिक्षामंत्री बना था मैं, उसे मैंने फैसला किया, मैं किसी को भी नकल करने की, अज़वा किसी गलत रास्ते पर जाने की जाजत नौईकों को नहीं दूँगा, और anti-copping ordinance, नकल विरोधी अध्यादेश उसमें जारी किया था, उसे लागू किया था, नौन बेलबल बनाया था अपने, सब कुछ कर डाला था, तो उस तो मैं जाकर 14 फीस दी परिणाम आये थे, यो परिणाम 70-75 फीस दी आये, किसी में सोचा नहीं था कि नौन बेलबल हो सकता है, यह उसर मिला, टेक्स्ट बुक के contents में में बहुत सारे परिवर्तन लाने का भी उस समय औसर मिला था, पर आपको कभी ऐसना लागा, कि बस बहुत हुआ, मैं ही करना चाहता है, नहीं नहीं पढ़ाई जाती है, इसका कोई पता तो लगाए, और मैं एक बाद वहां के लंदन स्कूल आफ एकनॉमिक्स के पढ़ा था, उन्होंने यह कहा था, मुझे आश्चर होता है कि वैदिक मैथमेटिक्स भारत में क्यों नहीं पढ़ाई जाती है, अब यह कल पना कर लिए, अब वैदिक मैथमेटिक्स हम पढ़ाएंगे तो हम वो कमेनल होगे, और उसमें हमारे मुसलिम टीचर्स, उसे हादसा, देखिये सिर्फ न्यूज एटीन इंडिया पर कुछ सुनी-सुनाई बाग जो है वो स्पिरेट है यहां पर कुछ आखु देखी राज में देखा कि जे एक लाइट निकला यह चमतकार से कम नहीं है माता के दरबार में आकर परसाफ का रहा है कहानिया ऐसी, जैसे कोई चमतकार नर्मदा की गहराईयों में अद्भुट शिव संसार बसता है क्या छुपा है उनमें कोई गहरा राज सारे सवालों के जवाब पाने के लिए हमें यह खत्रा मोल लेना ही होगा जान दाव पर लगाकर भी लेकर आएंगे आधी हक्तिकत आधा वसा है सुफ न्यूज एटीन इंडिया पर न्यूज एटीन इंडिया आपका बसंदीदा नैशनल न्यूज चैनल देखिए डी डी फ्री डिश पर बिग मैजिक और 9XM चैनल के बीच हर ताजा ख़बर के लिए देखते रहिए न्यूज एटीन इंडिया आपके मुद्दे रेटन दीजिए, इंटर्व्यू दीजिए, फिर हाई कोट मलड़ीए, फिर सुप्रम कोट मलड़ीए आपके सवाल विकास का विकास किस ने दिया आपके जवाब क्योंकि ये है आपका शो आपके अपने भाईयाजी देखते रहिए सिर्फ न्यूज एटीन इंडिया पर आपने भी तो सियासत खेलने के लिए सब कुछ केल खेला सवाल तीखे मगर जरूरी भी क्या आपने भी पॉलिटिक्स करी मुद्दे जो आप से जुड़े है राए बेभाग कोरी सियासत है आवाज कभी-कभी उची कर लेते है हम तो स्पोस करेंगे चाहे कोई भी हो ताकि देश की सबसे बड़ी बहस में आपकी आवाज दब न जाए देखिए आर बार सुमबर से शुक्रबार राथ साथ बजे न्यूस 18 इंडिया पर न्यूस 18 इंडिया आपका पसंदीदा नैशनल न्यूस चैनल उपलब धे टाटा स्काई के चैनल नंबर पांट सो नीस और एटर के चैनल नंबर तीन सो अठारा पर हर ताजा ख़बर के लिए देखते रहें न्यूस 18 इंडिया आप देख रहे हैं आज की ताजा ख़बर मैं हूँ आपके साथ जस्प्रीद कौर रक्षा मंतरी राजनाज सिंग ने किसान बिल के मुद्दे पर क्या कुछ कहा ये सुनते हैं किसान अड़ गए हैं कि अब या तो हटेगा ये कानून या मतलब जब तक हटेगा नहीं हम नहीं हटेंगे या बाच्चित हो रही है और मैं समझता हूँ कि कुछ न कुछ समाधान उसका निकलेगा ये मेरा विशास वभरोशा है और मैं हाथ जोड़ करें किसान भाईयों से विनमबर अन्रोड करना चाहता हूँ कि इस बिल को मैंने भी सुयम देखा है क्रिशी मंत्री भी रह चुका हूँ और क्रिशी जगत की बहुत सारी समस्याओं से मैं अच्छी तरह वाकिब भी हूँ इसलिए मैं कह सकता हूँ कि ये किसानों के हिट में है एक बार कमस्कब दो साल तक प्रियोग करके आप देखें तो यह तीनों जो कानून क्रिशी सम्मंदित हैं वह किसानों के लिए कितने उपयोगी हैं देखें तो उसके बाद आपके साथ बैठने को हम दुख तयार हैं आप बैठिए आप जहां-जहां कहेंगे के आवश्यक संतोन्द करने कि लिए अमारी सरकार तयार है और आज भी से हमारे हुआ एक किसान भाई बैठें किछिस्पोर्ट को बैठाना चाहते हैं एक्सपार्ड को बैठा लेए किसासर कार के साथ बात्ची थो और बातचीट के द्वारा कि यह निकलता है कि नहीं इन कानूने को फ्लाक फ्लाक क्लाज में संतोधन करने की आवश्यक्ता है तो उसके लिए भी हमारी सरकारते हैं हम पूरी से से फ्लेक्सिबुल है